नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वरुण प्रभा और स्वागत करती हूं आप सभी लोगों का अपने इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DHEAS Test के बारे में, यानी कि dehydroepiandrosterone sulphate test के बारे में। ये एक तरीके का ब्लड टेस्ट होता है जिसके द्वारा हम DHEAS की मात्रा को ब्लड में जांचते हैं। दरअसल DHEAS एक तरीके का हार्मोन होता है, एक्चुअली एक सेक्स हार्मोन होता है जो कि मेल्स और फीमेल्स दोनों में पाया जाता है, पर मेल्स के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एक्चुअली एक तरीके का मेल सेक्स हार्मोन ही होता है ये। और तो ये जो प्यूबर्टी के टाइम पे मेल्स के अंदर जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स आते हैं उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। साथ ही साथ जो मोर पोटेंट एंड्रोजन्स होते हैं, जैसे कि मेल्स में टेस्टोस्टेरोन और फीमेल्स में एस्ट्रोजन, उसमें ये कन्वर्ट हो जाता है। तो ये दोनों हार्मोन्स के लिए भी ये जो DHEAS है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज के अपने इस वीडियो में हम इसी हार्मोन के बारे में बात करेंगे, समझेंगे कि ये हार्मोन होता क्या है, इसका जो लेवल है किन कंडीशंस में बढ़ जाता है या फिर किन कंडीशंस में घट जाता है, क्यों हमारे डॉक्टर इस टेस्ट को करवाने की सलाह देते हैं, ये टेस्ट कैसे करवाया जाता है और उसका नॉर्मल रेंज क्या होता है। लेकिन आगे बढ़ने के पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपका कोई भी अपडेट मिस ना हो और मैं आप तक ऐसे ही अलग-अलग मेडिकल टेस्ट और इन्वेस्टिगेशंस से जुड़ी जानकारियाँ लेकर आती रहूँ। तो एक बार समझते हैं कि डॉक्टर हमें किन कंडीशंस में इस टेस्ट को करवाने की सलाह देते हैं। तो एक मेल्स में किन किन कंडीशन में इस टेस्ट को करवाया जाता है। अगर डॉक्टर सस्पेक्ट कर रहे हैं कि एड्रिनल ग्लैंड से रिलेटेड कोई दिक्कत है, दरअसल ये जो हार्मोन है वो एड्रिनल ग्लैंड के द्वारा ही सिक्रेट होती है, उसके द्वारा ही प्रोड्यूस की जाती है। तो अगर एड्रिनल ग्लैंड में कोई दिक्कत डॉक्टर को लगती है, जैसे कि एड्रिनल ग्लैंड से रिलेटेड कोई ट्यूमर है, कोई कैंसर है या फिर एड्रिनल ग्लैंड का हाइपरप्लेजिया है, तो उन कंडीशन में इस टेस्ट को करवाया जाता है। साथ ही साथ अगर जो मेल पर्सन है उसमें अर्ली प्यूबर्टी है, मतलब प्यूबर्टी टाइम से काफ़ी पहले आ जा रही है, तो उन कंडीशंस में भी इस टेस्ट को करवाया जाता है। अब समझते हैं कि फीमेल्स में इस टेस्ट को करवाने की सलाह कब दी जाती है। फीमेल्स में ये टेस्ट जो होता है, बाकी जो हार्मोन्स होते हैं, बाकी जो सेक्स हार्मोन्स होते हैं, उनके साथ कॉम्बिनेशन में इस टेस्ट को करवाया जाता है। अगर पेशेंट को PCOS की कंप्लेन है या उसके अलावा जो इनफर्टिलिटी है उसके कारणों को रूल आउट करना है, तो इस टेस्ट को करवाने की सलाह एक फीमेल में दी जाती है। साथ ही साथ जो फीमेल है उसके जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल है वो इरेगुलर है या नॉर्मल से कम है, या फिर उसके शरीर पे काफ़ी ज़्यादा हेयर ग्रोथ होने लगी है, उन कंडीशंस में भी एक फ़ीमेल में ये टेस्ट करवाने की सलाह दी जाती है। अब समझते हैं कि ये टेस्ट कैसे करवाया जाता है, इस टेस्ट को करवाने के लिए किन किन प्रिकॉशंस की ज़रूरत होती है और इसका जो नॉर्मल रेंज होता है वो क्या होता है। तो ये जो हार्मोन का टेस्ट होता है ये एक तरीके का ब्लड टेस्ट होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो इसके लिए एक ब्लड सैंपल की ज़रूरत होती है जो कि हमारी एल्बो की वेन से ली जाती है और उसको फिर लैब में टेस्ट किया जाता है, उसका रिजल्ट फिर आपको सौंप दिया जाता है। तो एक बार आप जान लेते हैं कि इस टेस्ट को करवाने के लिए किन किन प्रिकॉशंस की ज़रूरत होती है।
ये जो टेस्ट है ये एक तरीके का सेक्स हार्मोन का टेस्ट है, तो इसके लिए आपके डॉक्टर आपको कोई एक पर्टिकुलर टाइम दे सकते हैं जिस टाइम पे आपको सैंपल देना होता है। उसके अलावा अगर आप किसी भी तरीके की कोई दवाई का इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो ओवर द काउंटर मेडिसिन है, चाहे वो कोई प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, उसके बारे में आपको अपने डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करना चाहिए। साथ ही साथ अगर आप आ, किसी तरीके का कोई सप्लीमेंट लेते हैं उसके बारे में भी बताना चाहिए। और उसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं तो भी उसके बारे में आपको डॉक्टर को इन्फॉर्म ज़रूर करना चाहिए। अब जान लेते हैं इसके रेंज के बारे में। जो इसका नॉर्मल रेंज होता है ये एक्चुअली एज और सेक्स के हिसाब से वेरी करता है, लेकिन जैसे कि एक 18 से 20 साल के यंग अडल्ट के जो हार्मोन है उसका क्या रेंज होना चाहिए वो मैं एक बार आपको बताती हूँ। तो one forty five to three ninety five nanogram per D L होता है, जो कि एक 18 से 20 साल के एडल्ट के अंदर हो सकता है। इसके अलावा जो ये रेंज है, जो मैंने अभी आपको इस हार्मोन का रेंज बताया, ये मेल्स और फीमेल्स में और एज के हिसाब से इसमें वेरिएशन होता है। साथ ही साथ ये जो टेस्ट होते हैं इसका जो लैब होता है उसमें भी काफ़ी फ़र्क आता है, यानी कि लैब टू लैब भी जो रिज़ल्ट होता है उसमें वेरिएशन हो सकता है। तो जब भी आप अपना रिज़ल्ट देखते हैं तो जिस लैब से आपने करवाया उसका जो रेफरेंस रेंज है उस पर हमेशा ध्यान दें और फिर ही अपने टेस्ट को इंटरप्रेट करें। तो इसके बारे में आपको आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर समझना चाहिए कि टेस्ट कैसे देखें। उसके अलावा हमेशा जो एक सलाह मैं देती हूँ कि आप जब भी अपना टेस्ट करवाते हैं, कोई भी मेडिकल टेस्ट है, इन्वेस्टिगेशन है, तो हमेशा आपको एक रजिस्टर्ड और रिलायबल लैब से ही करवाना चाहिए, क्योंकि इसका जो रिजल्ट होता है वो आपके डायग्नोसिस में, ट्रीटमेंट प्लानिंग में बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करता है। तो अगर आपको भी ऐसे किसी लैब के बारे में जानकारी चाहिए तो हमारी टीम ने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए एक ऐसी लैब का लिंक दिया है जिसकी आप मदद ले सकते हैं। तो अब थोड़ा सा समझ लेते हैं कि किन कंडीशंस में ये जो हार्मोन है इसका लेवल नॉर्मल से बढ़ा हुआ आ सकता है। तो एक मेल के अंदर यानी कि एक पुरुष के अंदर अगर इसका जो रेंज है नॉर्मल से बढ़ा हुआ है तो वो हो सकता है कि एड्रिनल ग्लैंड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है, एड्रिनल ग्लैंड का हाइपरप्लेजिया हो सकता है, यानी कि जो congenital hyperplasia of adrenal gland है वो हो सकता है। साथ ही साथ किसी तरीके का एड्रिनल का ट्यूमर हो सकता है या फिर कोई कैंसर हो सकता है एड्रिनल ग्लैंड से रिलेटेड। साथ ही साथ उस पेशेंट में अगर अर्ली प्यूबर्टी यानी कि समय से पहले प्यूबर्टी हो जाती है तो भी ये इसका जो लेवल है नॉर्मल से बढ़ा हुआ हो सकता है। उसके अलावा एक फ़ीमेल में इसका जो लेवल है वो अगर एक फ़ीमेल में पीसीओएस की कंडीशन है या फिर उसके अंदर जो मेल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो आने लगते हैं, मेंस्ट्रुएशंस जो हैं वो इरेगुलर या नॉर्मल से कम है तो भी इसका लेवल बढ़ा हुआ हो सकता है। अब जानते हैं कि इसका लेवल नॉर्मल से कम किन कंडीशंस में आ सकता है। तो फीमेल्स के अंदर तो इसकी एज सच कोई ख़ास इंडिकेशन नहीं है, लेकिन मेल्स के अंदर अगर एड्रिनल इंसफिशिएंसी है, एड्रिनल्स का डिसफंक्शन है या फिर पिट्यूटरी ग्लैंड के भी कई बार कंडीशंस में जैसे कि हाइपोपिट्यूटरिज्म की कंडीशन में भी कई बार इसका लेवल जो होता है वो कम हो सकता है। तो आज के अपने इस वीडियो में हमने बात किया जो DHEAS test है उसके बारे में, हम सम, हमने समझा कि ये टेस्ट क्या होता है, इसको कैसे किया जाता है, इससे रिलेटेड जो बाकी डिटेल्स हैं उसके बारे में भी मैंने शॉर्ट में डिस्कस करने की कोशिश की है। उम्मीद करती हूँ कि आज के वीडियो को देखने के बाद जो आपकी अंडरस्टैंडिंग है इस टेस्ट के टुवर्ड्स और इस हार्मोन के टुवर्ड्स वो काफ़ी बड़ी होगी। उसके अलावा भी अगर आप कुछ और पूछना चाहते हैं या किसी तरीके का कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाकर हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।